दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिकित्सा विभाग भर्ती, एक और बड़ा फैसला राजस्थान हाईकोर्ट का, और उस फैसले के तहत इंटर्नशिप पूरी न करने वालों के ऑफलाइन आवेदन स्वीकार करने के निर्देश यहाँ पर राजस्थान हाईकोर्ट ने दिए। पूरा मामला क्या है और क्या कुछ वजह थी और किस कारण से इन्होंने किन कारणों को लेकर के याचिका फाइल की थी राजस्थान हाईकोर्ट ने, अब इनको यहाँ पर एक तरीके से फौरी तौर पर राहत मिल गई है। इंटर्नशिप जिनकी पूरी नहीं हुई थी उनके फोरम है जो अब ऑफलाइन स्वीकार किए जाएँगे। ये राजस्थान हाईकोर्ट का फैसला है। पूरी खबर क्या है, किस भर्ती को लेकर के संपूर्ण जानकारी आप लोगों को बताते हैं। सबसे पहले ये दैनिक भास्कर की जानकारी आज के समाचार पत्र में, और इसमें बताया गया है कि हाईकोर्ट ने छः सौ बावन पद जो आयुर्वेद डॉक्टर्स की भर्ती है उसमें कट ऑफ डेट तक इंटर्नशिप पूरी नहीं कर पाए प्रार्थी अभ्यर्थियों को राहत प्रदान करते हुए उनके ऑफलाइन आवेदन स्वीकार करने और उन्हें प्रक्रिया में शामिल करने के निर्देश यहाँ पर दिए हैं। जस्टिस सुदेश बंसल ने यह आदेश शुक्रवार को डॉक्टर दिव्या बैरवा व सीमा कोवाल सहित अन्य की याचिका पर दिया। अधिवक्ता लक्ष्मीकांत शर्मा और सिद्धार्थ जैन मूथा ने बताया है कि राजस्थान सरकार के आयुष विभाग ने 5 मई 2023 को आयुर्वेद चिकित्सक भर्ती के लिए आवेदन मांगे थे। इसमें आवेदन की अंतिम तारीख तक इंटर्नशिप पूरी करने वाले अभ्यर्थियों को शामिल किया जा रहा था, जबकि प्रार्थियों की इंटर्नशिप कट ऑफ डेट तक पूरी नहीं हो रही है। यानी कि इनका अभी रनिंग में चल रहा कोर्स, इंटर्नशिप जो है इनकी आयुर्वेद चिकित्सक की वो चल रही है, जो कि पूरी नहीं होगी। और इनका कहना है कि इन्होंने 2017 कोर्स में एडमिशन लिया था, उनका जो शैक्षणिक जो सत्र है वो देरी से चल रहा है। कोविड के चलते चार महीने परीक्षाएँ देरी से हुई, इसलिए इनका जो कोर्स है नहीं पूरा हो पाया या नहीं पूरा हो पा रहा है। उन, उनका एक साल का इंटर्नशिप समय पर पूरी नहीं है, इसके लिए अभ्यर्थी जिम्मेदार नहीं। इन्होंने ये कोविड काल का बहाना दिया है यहाँ पर, और एक तरीके से उस टाइम पे सारी चीज़ें ये थी, तो यहाँ पर संदेह का लाभ इनको मिला है कि कोविड के कारण जो है परीक्षाएँ उस वक्त की लेट हुई और उसके बाद से जो, जो सेशन है, जो सत्र है, वो ही लेट चल रहा है। तो ये देख सकते हैं दैनिक नवज्योति ने भी जानकारी को प्रमुखता से दिया है और इसमें बताया कि आयुर्वेद चिकित्सक, तो आयुर्वेद चिकित्सक के लिए लास्ट डेट है 20 जुलाई। इसको पहले भर्ती निकाली गई थी छः सौ उनतालीस पदों पर, फिर इसे रद्द किया गया था ओटीआर के चलते। अब फिर से फॉर्म भराए जा रहे हैं इसके, ठीक है। 26 जून से इसके फॉर्म शुरू हो चुके थे और अब इसकी 20 जुलाई लास्ट डेट है आयुर्वेद चिकित्सक की। <clears throat> तो ये इनका कहना है कि भाई हमारी परीक्षाएँ देरी से हुई है, इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। 2017 का जो कोर्स है जो कहीं ना कहीं एक डेढ़ साल पहले पूरा हो जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर वो अभी तक पूरा नहीं हुआ और इन लोगों की इंटर्नशिप चल रही है, जो कि इसमें वेरिफिकेशन के समय इंटर्नशिप का इन्हें प्रमाण पत्र देना होगा, सर्टिफिकेट देना होगा, जो कि इनके पास संभव नहीं होगा। इसीलिए इन्होंने कोर्ट में याचिका लगाई और कोर्ट ने कहा भाई इनको शामिल करो और इनके जो ऑफलाइन जो फॉर्म है वो यहाँ पर स्वीकार किए जाएँ, ये राजस्थान हाईकोर्ट ने अपने आदेश में लिखा है। तो जस्टिस सुदेश बंसल की जो बेंच है उसका ये फैसला है और इनको शामिल करने के निर्देश जो है दिए गए हैं। अब ये क्या करेंगे कि ये ऑफलाइन फॉर्म जमा कराएंगे, जो राजस्थान आयुर्वेद यूनिवर्सिटी जोधपुर है, राधा कृष्ण सर्वपल्ली, उसमें ये, ठीक है। तो ये लगातार इस तरीके से चीज़ें होती रही हैं। हर भर्ती प्रक्रिया को लेकर के कट ऑफ अंक हो, चाहे कोई भी चीज़ें हों, उनको लेकर के लोग हाईकोर्ट तो पहुंचते ही हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इनमें बच्चों की गलतियां नहीं होती कि भाई ए, उनकी कोई गलती होती है। कुछ नियम सरकार की तरफ से ऐसे बना दिए जाते हैं, कुछ यहाँ पर लापरवाहियाँ की जाती है अभ्यर्थियों के द्वारा भी कभी कभार, और कुछ यहाँ पर वो बोलते हैं ना कि पूरी दाल में काला नहीं है, पूरी दाल ही काली है, तो वो वाली स्थिति है कि यहाँ पर हर कोई जिम्मेदार है इन भर्तियों को कोर्ट कचहरी में ले जाने के लिए। सरकार के नियम भी ऐसे ही हैं, अभ्यर्थी भी ऐसे ही हैं। काफ़ी मामलों में, काफ़ी मामलों में अभ्यर्थी सही भी अपनी तक जगह पर। अब बताइए 2017 में कोर्स चल रहा है और 2023 आधा बीत चुका है, लेकिन अब तक इनका कोर्स पूरा नहीं हुआ। तो जवाबदेही कहीं ना कहीं ऐसे मामलों में सरकार की या यूनिवर्सिटी की या प्रशासन की ज़रूर बन जाती है, लेकिन ऐसा कोई ध्यान नहीं दिया जाता। बस वही लकीरें पिटने का काम होता रहा है और इसी वजह से भर्तियाँ कोर्ट कचहरी पहुँचती हैं। तो आयुर्वेद डॉक्टर्स की भर्ती को लेकर के अपडेट है। साथ ही नर्सिंग ऑफिसर और फार्मासिस्ट की जो सुनवाई है एक साथ होगी 20 जुलाई को। उम्मीद करते हैं कि 20 जुलाई को जो बादल है संकट के वो छट जाएंगे और आप लोगों को राहत मिलेगी सावन के महीने में। तो धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।